Hello everyone, welcome to Vandana terrace garden. Friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब भी अपने पौधों का बहुत ही अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे, क्योंकि बारिश का मौसम शुरू हो गया है और हमें इन सब बातों का ध्यान रखना पड़ता है कि कौन से प्लांट को ज़्यादा पानी चाहिए, कौन से प्लांट को कम पानी चाहिए। तो आप लोग भी ऐसे ही ख्याल रख रहे होंगे अपने पौधों का। और फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाली हूँ Rajnigandha प्लांट पर। तो देखिए कितने खूबसूरत फूल हैं। आज इसी फूलों के बारे में आपसे सारी बातें शेयर करूंगी कि इसको किस तरह से उगाना है हमारे अपने घरों में। तो फ्रेंड्स, और वीडियो के लास्ट में आप लोगों को ये भी बताऊंगी कि इसमें हर साल फूल कैसे पाने हैं, क्योंकि ऐसा होता है ना कि दो साल के बाद Rajnigandha में फूल नहीं आते हैं। तो आपको ये tips याद रखना है जिससे आपके गार्डन में हमेशा फूल आएंगे। तो मैं वीडियो के लास्ट में बना बताऊंगी आप लोगों को। तो फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो और ज़रा सा भी आपके मन को छुए तो मुझे लाइक ज़रूर करिएगा और अपने जान पहचान वालों में शेयर भी करिएगा। और फ्रेंड्स, आप लोग अगर मुझे फीडबैक देते हैं तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स, और तभी मुझे पता चलता है कि आप लोग भी मुझे कितना प्यार देते हैं। और फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जो लोग नए हैं वो भी सब्सक्राइब करें, और जो लोग फ्रेंड्स सब्सक्राइब करना भूल गए हैं जल्दबाजी में तो वो भी कर दें। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मैं आप लोगों को Rajnigandha की पूरी जानकारी दूंगी। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये Rajnigandha के फूल बहुत ही खूबसूरत फूल होते हैं। और फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं ऐसे गुच्छों में फूल आते हैं इसमें। और फ्रेंड्स, ये बहुत ही खूबसूरत होते हैं, जैसे कि इसका नाम है Rajnigandha. तो ये फूल रात में खिलते हैं, जैसे ही शाम होने लगती है वैसे ही ये फूल खिल जाते हैं और पूरी रात ये खिले रहते हैं और पूरी रात खुशबू बिखेरते रहते हैं। और सुबह भी खुशबू आती रहती है इसमें, और पर जैसे ही सूरज निकलता है और धूप चढ़ने लगती है सो इसमें फूलों में खुशबू कम हो जाती है, बिल्कुल भी फूल खुशबू नहीं आती है। और जैसे ही शाम होती है फिर इसमें फूलों में खुशबू आने लगती है। तो फ्रेंड्स, ये फूल भी तीन, दो तीन दिन तक लगातार ये खिले रहते हैं और इस तरह से ये स्टिक निकलती है इसमें, जैसे आप देख रहे हैं इस तरह से ये स्टिक निकलती है और ऊपर ऊपर ये फूल खिलते रहते हैं। इसमें कलियां होती हैं ढेर सारी एक साथ ही आती हैं, जैसे कि आप देखिए ये वाला, इसमें अभी फूल नहीं आए हैं, देखिए कली है। और जैसे ये एक एक खिलती चली जाएगी और पीछे वाले फूल जो है मुरझाने लगते हैं, ख-, ख़राब होने लगते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये देखिए फूल निकल चुके हैं। तो इस तरह से इसमें फूल निकलते रहते हैं आगे को और पीछे से फूल मुरझाते रहते हैं। तो एक फूलों, जो फूल खिलते हैं उसका टाइम दो से तीन दिन रहता है, दो से तीन दिन ये खिले रहते हैं और उसके बाद ये मुरझा जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही खूबसूरत होते हैं और बहुत ही खुशबू आती है। अगर रात में मैं अपने गार्डन में आती हूँ तो पूरा गार्डन खुशबू से भरा होता है।
और फ्रेंड्स, ये बल्ब से लगते हैं, इसके अंदर नीचे एक बल्ब होते हैं, जितना पानी भी उसी में स्टोर करके रखते हैं, तो उस, उसी बल्ब को हम लगाएंगे। और इसमें एक ख़ास ट्रिक ये भी होती है कि जैसे बल्ब होते हैं, जो सबसे बड़ा बल्ब होता है उसी में फूल आते हैं, बाकी छोटे-छोटे जो बल्ब होते हैं तो उसमें फूल नहीं आते हैं। जब वो मैच्योर हो जाते हैं उसके बाद ही उसमें फूल आते हैं। तो ये इसकी खासियत है फ्रेंड्स, आप लोग सब लोग इसको जानते होंगे, नाम भी सुना होगा और बहुत से लोग नहीं जानते हैं, Rajnigandha का सिर्फ नाम ही सुने हुए हैं। बुके वगैरह में भी इसके फूलों को ज़रूर लगाया जाता है, पर हर समय नहीं मिल पाते हैं इसके फूल। इन Garmiyo में ही जो बुके बनते हैं उनमें तो लगा देते हैं, पर सर्दियों में ये नहीं मिल पाते हैं। और अगर हम अच्छे से केयर करेंगे तो कभी-कभी, हल्की सर्दी जब होती है, जब बहुत ज़्यादा सर्दी होती है तब नहीं आते हैं, पर अगर हम इसकी अच्छे से केयर करेंगे तो ये जनवरी में, जनवरी फरवरी में भी इसमें फूल आ जाते हैं। क्योंकि मेरे गार्डन में एक बार जनवरी में भी Rajnigandha में फूल आ गए थे, बस उनके ये जो फूलों का साइज़ है वो काफ़ी छोटा था। तो अभी इस समय देखिए कितना सुंदर साइज़ इसका आया हुआ है Garmiyo में। और फ्रेंड्स, इसको जो बल्ब होते हैं उसके बल्ब के लगाने का टाइम होता है फरवरी के लास्ट वीक में आप इसके बल्ब को लगाइए, फरवरी या मार्च के टाइम पे इसको आप लगा देंगे तो ये आराम से ये फूल देता रहता है। पर आप अगर बड़े बल्ब लगाएंगे तभी उसमें फूल आएंगे, और अगर आप छोटे बल्ब लगाएंगे तो उसमें फूल नहीं आएंगे। इस बातों का आपको ध्यान रखना है। तो ये हुई इसके लगाने की बात। तो इस तरह से आप मार्केट में जाइए और बल्ब ला करके और लगा सकते हैं। और जब भी आप परचेज करने जाएं बल्ब को, तो बल्ब हमेशा आपको छोटा ही लेना, मतलब बड़ा ही लेना है, सॉरी, छोटा ना लीजिएगा, क्योंकि छोटे बल्ब में फूल तुरंत नहीं आते हैं। तो आप इस तरह से बल्ब ला करके लगा सकते हैं जनवरी, फरवरी और मार्च में। तो जब भी आप नर्सरी से बल्ब लेकर के आएँ तो उसे लगाने के लिए फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा बेल्डन मिट्टी का यूज करें। और इसको बहुत ही ज़्यादा बेल्डन मिट्टी की ज़रूरत होती है, क्योंकि ये बल्ब वाला प्लांट है फ्रेंड्स। जो भी प्लांट बल्ब से हमारे लगते हैं उनको एकदम बेल्डन मिट्टी चाहिए, क्योंकि उनमें पानी पहले से ही स्टोर रहता है बल्ब में। तो मिट्टी बिल्कुल भी गीली ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, कीचड़ जैसी। तो आपको जो है पानी को बहुत देख करके पानी देना है। आप इस तरह से जो है मिट्टी में चेक कर सकते हैं। और जब देखिए जैसे मेरी इस तरह से ये मिट्टी गीली है तो मैं इसमें अभी पानी नहीं दूंगी, क्योंकि बारिश भी हुई है ना, तो मिट्टी ज़्यादा गीली हो जाती है। तो बारिश में ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, एक एक हफ्ता भी इसमें पानी नहीं देना पड़ता है। और जब बारिश नहीं हो रही है, गर्मी ज़्यादा पड़ती है, तो आप हमेशा मिट्टी को चेक करके ही पानी दें। तो पानी जो है बहुत हिसाब से देना पड़ता है। तो जो इसकी हम बेल्टेड मिट्टी बनाते हैं फ्रेंड्स, तो वो वेल्डन मिट्टी जो है, हमें उसमें रेत की मात्रा ज़्यादा लेनी है। जैसे कि हमें हर उसमें लेते हैं तीन तीन भाग इक्वल ले लेते हैं। जैसे एक भाग हम मिट्टी लेते हैं, एक भाग रेत लेते हैं और एक भाग कंपोस्ट ले लेते हैं सभी प्लांट्स के लिए। तो इसमें हमें मिट्टी और खाद तो बराबर बराबर मात्रा में लेनी है, पर हमें रेत की मात्रा थोड़ी सी उससे ज़्यादा रखनी है। तो रेत ज़्यादा इसमें मिलाइए तो रेत से इसकी बिल्डिंग मिट्टी बहुत ही अच्छी बेल्डन रहेगी और बेल्डन में बहुत ही अच्छा ये चलता है। तो और मिट्टी जब भी देखिए, जब इसकी मिट्टी सूख जाए जब भी आपको इसमें पानी देना है। तो ये प्लांट बहुत ही अच्छा चलता रहता है। और फ्रेंड्स, इसको जो है आप लगाने के लिए किसी भी गमले में आप यूज कर सकते हैं, चाहे आप कितना बड़ा से बड़ा गमला ले लीजिए। और ये फ्रेंड्स मैंने देखिए ये नीचे रखा हुआ है, इसलिए साफ से दिख नहीं रहा है। ये मैंने चौदह इंच के गमले में लगाया हुआ है और जितने बड़े हम गमले में लगाएंगे उतने ही ज़्यादा इसमें बर्ड्स आती हैं, बहुत ज़्यादा आती हैं। और देखिए ये एक मैंने छोटे-छोटे से गमलों में भी लगा रखा है और मैं आपको दिखाती हूँ। इधर देखिए मैंने इधर छोटे-छोटे से डब्बों में भी लगा के रखा हुआ है। ये देखिए, ये देखिए इसमें भी कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तो इस तरह से आप किसी में भी लगा सकते हैं। छोटे-छोटे से डब्बे जो होते हैं, ये पेंट के डब्बे आप देख सकते हैं पीछे, ये मैंने गुलाबों के रखे हुए हैं, ये देखिए। तो इस तरह से छोटे-छोटे डब्बों में भी आप एक-एक दो-दो बल्ब लगा सकते हैं, उसमें भी बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग हो जाएगी। तो इस तरह से देखिए ये मैंने साइड में रखे हुए हैं और ढेर सारे ये देखिए फ्लावर भी आ रहे हैं। तो इस तरह से ये बहुत सारी कलियां भी आ रही हैं। तो इस तरह से आप किसी में भी लगा सकते हैं। आप चाहे दस इंच के पॉट में लगाएं और या फिर आप चाहें तो बड़े से बड़े गमले में लगाएं। और बहुत ज़्यादा गहरा पॉट लेने की भी ज़रूरत नहीं है, आप सैलो पॉट में भी इसको लगा सकते हैं, उसमें भी बहुत ही अच्छे फूल आ जाते हैं। तो इस तरह से आपको गमले का चुनाव करना है लगाते समय। तो मैं इसमें बड़े में भी लगा रखी हूँ और छोटे में भी लगा रखी हूँ। तो छोटे में थोड़ा दो एक अगर एक बल्ब लगाएंगे तो दो तीन स्टिक ही आ पाती हैं और अगर हम बड़े में लगाते हैं तो ढेर सारे स्टिक आती हैं, इस तरह से निकलती रहती हैं। तो फ्रेंड्स अगर बल्ब को जब आप लगाएंगे तो जब बल्ब ज़्यादा नीचे लगाएंगे मिट्टी में तो आपको एक ख़ास ट्रिक ये है कि जो है जो ये स्टिक निकलती है जो फूलों की, ये एकदम सीधी रहती है। तो मैंने पहले लगाए थे तो काफ़ी दिन पहले के मेरे लगे हुए हैं, ये दो साल पहले के लगे हुए हैं। तो देखिए अभी भी जैसे स्टिक बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाती है तो थोड़ी-थोड़ी ऐसे ऐसे झुकने लगती है। तो आपको इसमें क्या करना है फ्रेंड्स, जब ये स्टिक बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाती है और इस तरह से जब फूल खिलने लगते हैं या फिर कुछ फूल जब रह जाते हैं तो आप इस स्टिक को यहाँ से कट करके और आप इसको रूम में भी रख सकते हैं। जैसे कि मैं देखिए आपको दिखा रही हूँ, इस तरह से कट करके।
ले लेना है और जहाँ तक बिल्कुल सीधी है वहाँ तक ही हम स्टिक को रखेंगे, बाकी हम कट करके अलग कर देंगे। और इसी तरह से फ्रेंड्स जो भी स्टिक हमारी पुरानी हो जाती है, फूल खिल चुके होते हैं काफ़ी हद तक और कुछ कलियाँ बची होती हैं, तो हम इनको सभी को कट करके और हम अपने घर में इस तरह से गिलास में पानी भर करके रखेंगे तो हमारे घर में भी खुशबू फैल जाएगी Rajnigandha की। तो इसी तरह से फ्रेंड्स आप लोग भी कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स ये फुल धूप का पौधा है फ्रेंड्स, तो इसे आपको फुल धूप में ही रखना है, बहुत ज़्यादा छाए में इसको नहीं रखना है। छः से आठ घंटे की धूप इसके लिए पर्याप्त है। तो आप छः घंटे की धूप में रखेंगे तब भी इसमें फूल आ जाएंगे और आठ घंटे की धूप में रखेंगे तब भी इसमें फूल आ जाएंगे। पर हाँ, आपको ये बात याद रखना है कि जब फूल आने लगते हैं, जब फूल नहीं आते हैं तो आप इसके फूल धूप में भी रख सकते हैं, और जब फूल आने लगते हैं, इस तरह से जब फूल निकलने लगते हैं तो आप इसे आधे दिन की धूप में ही रखिए, वरना ज़्यादा तेज़ धूप में भी इसके फूल बहुत ही जल्दी जलने लगते हैं। तो ये सब चीज़ों का याद ध्यान रखिएगा आपको रखने के लिए कि आपको जब फूल आने लगे तो आधे दिन की धूप में ही रखना है। तो फ्रेंड्स अब इसकी बात आती है कि इसको हमें फर्टिलाइज़र कब कब करना है। तो फ्रेंड्स जब हम मिट्टी बनाते हैं तो उसमें हम पर्याप्त खाद डा-, डाल ही देते हैं। उसके बाद हम इसमें बनाना पील फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, उसमें ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे इसमें फूल आते हैं। और जो प्याज का फर्टिलाइज़र होता है हम उसे भी दे सकते हैं लिक्विड, लिक्विड फॉर्म में। और आप चाहें तो जैसे घर में जो प्याज के छिलके वगैरह निकलते हैं उनको आप इसकी मिट्टी में भी थोड़ा-थोड़ा सा दबा सकते हैं, उससे भी इसे काफ़ी अच्छा फर्टिलाइज़र मिल जाएगा। पर वो थोड़ा सा ये होता है कि फंगस कर सकती है, इसलिए आप प्याज के छिलकों को पानी में भिगो करके और उसका पानी अगर आप इसमें देंगे तो बहुत अच्छे फूल आएंगे फ्रेंड्स। तो आप बनाना पील फर्टिलाइज़र और प्याज का फर्टिलाइज़र इसे आप हर पंद्रह दिन में या एक महीने में अगर देते रहेंगे तो आपके फूल आते रहेंगे। मैं आप लोगों को बता तो देती हूँ पर मेरे पास इतने सारे प्लांट हैं कि मैं खुद ही डालना भूल जाती हूँ। तो फिर भी जब मुझे याद आते हैं तो मैं ज़रूर अपने प्लांट्स को देती हूँ। तो देखिए फिर भी काफ़ी अच्छे फूल आ रहे हैं। वैसे जब इनका सीज़न आता है तो फूल तो आने ही लगते हैं, पर अगर हम इन सब चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो फूल की क्वांटिटी और भी ज़्यादा हो जाती है। तो इस तरह से मैंने जहाँ तक कोशिश है मैंने आपको सारी बातें शेयर कर दी हैं। और अब बात आती है उस ख़ास tips की कि जो है कौन सा tips है जिससे कि हम अपने गार्डन में इन फूलों को हमेशा पाते रहें, हमेशा आते रहें फरवरी मार्च से लेकर के, और ये सितंबर अक्टूबर तक इसमें फूल बराबर आते रहते हैं। जब सर्दियाँ शुरू होने लगती हैं तब इसमें फूल ख़त्म हो जाते हैं। तो अगस्त सितंबर तक तो आते ही आते हैं, रक्षाबंधन तक इसमें फूल आते रहते हैं। जिसे किसी ने बल्ब पहले लगाया है या किसी ने बाद में लगाया है उस हिसाब से फूल इसमें आते रहते हैं।
तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको ख़ास tips बता देती हूँ मैं कि क्यों फूल आते रहते हैं। तो फ्रेंड्स आप एक बात याद ध्यान रखिएगा कि दो साल तक इसमें लगातार फूल तो आएँगे, पर तीसरे साल से इसमें फूल आना बंद हो जाते हैं। तो आपको क्या करना है, तीसरे साल आपको इस मिट्टी प्लांट्स को पूरा गमले से बाहर निकालना है और इसके बल्ब को अलग-अलग कर देना है, क्योंकि सारे बल्ब जो होते हैं एक बल्ब से ढेर सारे बल्ब निकलते हैं। तो उन बल्ब को आपको अलग करना है मिट्टी से बाहर निकाल करके, और उसके बाद आप इसमें से जो बड़ा-बड़ा बल्ब है वो आप फिर से उसी मिट्टी में लगा दीजिए। फरवरी में आपको ये काम करना है, फिर से आप इसको निकाल करके और फिर से लगा दी देंगे। तो जो बड़े-बड़े बल्ब हैं उसमें तो फल आएंगे, क्योंकि क्या होता है फ्रेंड्स, इसमें जो सारे बल्ब एक बल्ब से ढेर सारे जो बल्ब इसमें बढ़ जाते हैं, उस बल्ब से इसमें रूट बॉन्डिंग हो जाती है, जिसकी वजह से फूल आना कम हो जाते हैं। तो दो साल के बाद हमें हर बल्ब को अलग-अलग करना बहुत ही ज़रूरी है, तभी हम इसमें फिर दो साल तक फूल पाएंगे और दो साल में हमारा गमला फिर से भर जाएगा। तो इस तरह से आप इसकी खेती भी कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इसमें बल्ब बनते हैं, आप एक प्लांट से चालीस पचास प्लांट आराम से बना सकते हैं हर दो साल में। तो दो साल तक तो ये फूल दे देगा, पर दो साल के बाद तीसरे साल जब फूल नहीं आएंगे तो आपको यही काम करना है। ये खास ट्रिक है, अगर आप इस बल्ब को अलग करके लगाएंगे तो आपके बल्ब में फिर उसी साल फूल आ जाएंगे। तो इस तरह से आपको हर दो साल में करना पड़ता है, क्योंकि हर प्लांट की तरह नहीं होता है ये कि एक बार लगा दिया और बस भूल गए हम। तो इसको आपको भूलना नहीं है, दो साल के बाद आपको इसको, इसके बल्ब को अलग-अलग करके लगा देना है। और एक प्लांट एक गमले में आप लगाएंगे और दो साल के बाद जब आप लगाएंगे तो आप चार पांच गमलों में उसी को बढ़ा करके लगा दीजिए, और आप कई लोगों को बांट भी सकते हैं और आप इस बल्ब को बेच भी सकते हैं। तो इस तरह से काफ़ी चीज़ें इसके साथ हो सकती हैं फ्रेंड्स। तो उम्मीद है आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। मैंने आपको इसकी सारी बातें बताई और ये ख़ास टिप आप याद रखेंगे तो आपके गार्डन में हमेशा फूल आएंगे, हर साल फूल आते रहेंगे Rajnigandha के। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलती हूँ फिर किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, किसी और फूल के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए good bye, take care of your plant.